अगर आपके मोबाइल में Paytm application है और आपके पास इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट है तो आप यह ज़रूर चाहते होंगे कि बाकी bank account की तरह IPPB का अकाउंट भी Paytm से link हो जाए, ताकि आप आसानी से IPPB account को Paytm से link करके किसी को भी पैसे आसानी से भेज सकते हैं और अपने IPPB account में भी आसानी से पैसे मंगवा सकते हैं। आप चाहें तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन UPI payment भी आसानी से इसके द्वारा कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं कि अपने India post payment bank account को Paytm से कैसे link किया जा सकता है, UPI पिन कैसे सेट किया जा सकता है और पैसे कैसे ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको IPPB account से संबंधित सभी ज़रूरी जानकारी आने वाली वीडियोस के माध्यम से मिलती रहेगी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल में Paytm ऐप को ओपन करना होगा। Paytm ऐप ओपन होते ही इस तरह से आपको स्क्रीन दिखने लगेगी। यहाँ पर सबसे ऊपर लेफ़्ट साइड प्रोफाइल पर क्लिक करना है और नीचे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इसमें ऊपर आना है और यहाँ पर पेमेंट सेटिंग का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इस पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद सेव्ड पेमेंट डिटेल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके कार्ड्स और bank account जो भी लिंक्ड हैं वो आपको शो करने लगेंगे। यहाँ पर लिंक्ड बैंक अकाउंट्स में ऐड न्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर सारे बैंक का ऑप्शन आ गया है, किस bank account को आप ऐड करना चाहते हैं। आप चाहें तो सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप India post payment bank type करके आप सर्च कर सकते हैं। देखिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक आ गया, या नहीं तो आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे आपको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का ऑप्शन आ गया है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही मेरा अकाउंट यहाँ पर शो करने लगा। मेरे पास दो अकाउंट हैं, करेंट है और सेविंग है, दोनों यहाँ पर शो करने लगे। नीचे प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करके प्रोसीड करना है और देखिए बैंक link सक्सेसफुली हो गया। अब यहाँ देखिए लिंक्ड bank account में हमारे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के दोनों अकाउंट शो करने लगे हैं। आइए मैं आपको बैलेंस चेक करके बताता हूँ। उसके लिए हमें चेक बैलेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। चेक बैलेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपसे आपका डेबिट कार्ड का इन्फॉर्मेशन मांगा जाएगा। आइए हम अपना डेबिट कार्ड का डिटेल यहाँ फिलअप कर देते हैं, जिसमें डेबिट कार्ड का लास्ट छः डिजिट आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर मंथ डालने हैं आपको और यहाँ पर ईयर डालना है और डाल के आपको प्रोसीड कर देना है। कंटिन्यू करते ही आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगी।
देखिए ओटीपी ऑटोमेटिकली इंटर हो गई है। UPI पिन, आपको UPI पिन और नीचे अब सेट UPI पिन का ऑप्शन आ रहा है। मैंने वीडियो में भी बताया था कि UPI पिन कैसे सेट करते हैं, वो भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको यहाँ पर अपने मन से जो भी पिन आपको रखना है वो यहाँ पर, पर सेट कर दीजिए। तो मैं अपना UPI पिन यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ जो मुझे रखना है और इसे ओके कर देंगे। फिर से कंफर्म करने का ऑप्शन आ रहा है, फिर से डालिए और यहाँ ओके कर देना है। आइए मैं आपको बैलेंस चेक करके बताता हूँ। उसके लिए हमें चेक बैलेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर UPI पिन इंटर करने का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं अपना यहाँ पर UPI पिन इंटर कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर बैलेंस आपको शो करने लगा। आइए अब हम आपको Paytm के माध्यम से पैसे कैसे ट्रांसफ़र होते हैं वो मैं दिखाता हूँ। Paytm ऐप ओपन होने के बाद आपको इस तरह का स्क्रीन दिखाई देगा जिसमें सेंड मनी टू एनीवन का ऑप्शन दिख रहा है। तो हमें सेंड मनी टू एनीवन वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से पेज खुलेगी जिसमें आपको ऑप्शन है कि आप अपने अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या आप स्कैन करके या UPI आईडी के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं या टू अ bank account, आप किसी bank account में भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और आप अपना अकाउंट बैलेंस भी जान सकते हैं और आप हिस्ट्री देख सकते हैं कि आपने कहाँ कहाँ क्या ट्रांजैक्शन किया है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डालकर पैसे भेजने वाला हूँ, तो इंटर नेम और मोबाइल नंबर वाली जगह पर क्लिक कर देना है। आप मोबाइल नंबर डालकर ओके कर देंगे। उसके बाद आप कितना रुपया भेजना चाहते हैं इसका ऑप्शन आ रहा है, तो मैं यहाँ पर एक रुपया भेजकर आपको दिखाता हूँ। मेरा यहाँ पर इलाहाबाद bank account प्राइमरी है, मैं इसे चेंज कर देता हूँ और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को क्लिक कर देता हूँ और पे वाले बटन पर क्लिक कर देता हूँ। फिर UPI पिन इंटर करने का ऑप्शन आएगा, मैं यहाँ पर अपना UPI पिन इंटर कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। ये देखिए processing money of one rupees transfer और प्रोसेसिंग सक्सेसफुल हो गई। तो इस तरह से आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं कि आप यह सारी बात समझ पाए होंगे कि किस तरह से आप अपने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अकाउंट को link कर सकते हैं, कैसे UPI पिन जनरेट कर सकते हैं और पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई क्वेरी रह गई हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें ताकि आपको IPPB bank से संबंधित सारी जानकारी सबसे पहले मिल सके। फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।